हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ एक क्रिस्पी से पकौड़े और इसको मैंने ब्रिंजल बैंगन से बनाया है। मैंने बैंगन को कट कर लिया है triangle shape में, आप चाहें तो कैसा भी शेप दे सकते हो। और इसको मैंने दो मिनट तक सोक करके रख लिया है और पानी को निकाल कर, और इसमें मैंने क्रिस्पी लाने के लिए मैंने चावल को भिगो कर रखा था और उसको मैं ग्राइंड कर लूँगी लहसुन और मिर्च के साथ। अगर आपके पास ये चावल का आटा है तो दो टू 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 टेबल स्पून आप डाल सकते हैं। और मैं इसमें ले लूँगी दो कटोरी beson और beson में मैं ये डालूँगी ये बैटर जो हमने ग्राइंड कर लिया था। और इसमें डालेंगे मसाले, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, Kali mirch powder, जीरा पाउडर और नमक और हल्दी पाउडर। और इसमें मेन Ingredients मैं डाल रही हूँ ajwain और हाफ टेबल स्पून kalongi. इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और ये डाइजेस्ट के लिए, क्योंकि ये beson है, हैवी होता है, तो उसके लिए ये। और इसमें बिना लम्स के मैं इसको थिक बैटर बना लूँगी, बिल्कुल थिक ही रखना है क्योंकि ये पानी अपना रिलीज़ करेगा। अब इसमें हमने जो कट कर लिए थे जितने भी टुकड़े, वो सारे इसमें डिप कर लूँगी और इसको 10 मिनट तक रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी ताकि इसमें इसमें नमक अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिए और ये बहुत टेस्टी बनता है। बस इसको हमने डिप कर लिया है और इसको दस, दस से पंद्रह मिनट तक इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था। अब इसको हीट पैन में एक तेल लेकर और इसमें मैं तल लूँगी, फ्राई कर लूँगी गोल्डन ब्राउन होने तक। मेक श्योर ये ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं करना है। गोल्डन ब्राउन होने तक मैं इसको तल लूँगी, अच्छे से फ्राई कर लेंगे दोनों तरफ। और ये बहुत ही टेस्टी बनता है, इसके सामने पक-, पनीर के पकौड़े भी फेल हो जाएंगे। आप एक बार ज़रूर इसको ट्राई कीजिए। और बस ये देखिए हमारे पकौड़े धीरे धीरे ब्राउन होना शुरू हो गए।
और इसमें बस गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको फ्राई कर लेंगे।
इसको पलट पलट कर हमें पका लेना। और ये टी टाइम स्नैक्स या अगर आप किसी वेज थाली बना रहे हैं तो उसमें भी आप ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है ये। अगर आप इसको ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक में ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में कि कैसा लगा आपको हमारा रेसिपी। और बस देखिए हमारे पकौड़े बनकर तैयार हो चुके हैं। बस अब हम इसको निकाल लेंगे। और प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को शेयर कीजिए, subscribe कीजिए और कमेंट ज़रूर करिए। और ये देखिए हमारे सारे पकौड़े बन गए और ये मैं तोड़ कर दिखा रही हूँ आपको कितना ही अच्छा बना है। Thank you.